नमस्कार दोस्तों, मैं राहुल शास्त्री स्वागत करता हूं आपका। दोस्तों आज हम चर्चा करेंगे बुध ग्रह अगर तीसरे भाव में हो तो आपको कैसे रिजल्ट मिलेंगे, कैसे परिणाम देंगे बुध ग्रह तीसरे भाव में बैठ के। तीसरा मतलब, तीसरा मतलब लगन से गिनेंगे एक दो तीन, इस भाव के अंदर बुध ग्रह कैसा परिणाम देंगे, mercury in third house. तो देखिए जो तीसरा भाव होता है वो बहुत मेहनत का, परिश्रम का भाव होता है, खप के आदमी को रिजल्ट मिलता है। पर बहुत से लोग इसको खराब मानते हैं, ऐसा नहीं है। अगर बुध ग्रह कुंडली के अंदर कारक है तो वो अच्छा रिजल्ट भी देते हैं। तो अभी आप समझ लीजिए, कुछ बेसिक चीजें बताने जा रहा हूं, फिर आपको कुछ प्रेडिक्शन बताऊंगा जो शत प्रतिशत आपको सटीक बैठेंगे। देखिए बुध ग्रह जो कि बुद्धि के कारक, स्मरण शक्ति के कारक, विवेक के कारक, वाणिज्य के कारक, गणित के कारक और वाणी के कारक होते हैं। तीसरा जो भाव है जिसमें वो बैठे हैं वो बहुत पराक्रम का भाव होता है, परिश्रम का कारक, परिश्रम का भाव मान, माना जाता है, मेहनत का भाव माना जाता है, छोटे भाई बहनों का और फिजूल की यात्रा का भाव माना जाता है। तो ये भाव अच्छा नहीं, पर बुध ग्रह इसके साथ साथ नवम भाव के भी रिजल्ट देंगे, क्योंकि उनकी दृष्टि गई नवम भाव पे। उनकी एक दृष्टि होती है सिर्फ सातवीं, तो यहां से उनकी दृष्टि गई नौवें भाव में। जो नौवां भाव होता है वो भाग्य भाव है, कुंडली का सबसे अच्छा भाव भाग्य भाव। तो आपके भाग्य का भाव होता है, धर्म का, पिता का, परोपकार की और विदेश यात्रा का भाव माना जाता है। तो यहां पे बैठ के ग्रह यहां पे भी दृष्टि डालेंगे। तो मैं आपको बताने जा रहा हूं कि यहां पे बैठ के बुध ग्रह कैसा रिजल्ट देंगे। देखिए बुध ग्रह अगर कुंडली के अंदर कारक है तो आपको थोड़ा पराक्रम परिश्रम करके रिजल्ट अच्छे दे देंगे, बट अगर वो यहाँ पे मारक है तो आपको बहुत खराब रिजल्ट देंगे। जिंदगी भर आप संघर्ष और मेहनत करते रहोगे, क्योंकि ये जो तीसरा भाव होता है ये फिजूल के कार्य, यात्रा, मेहनत, परिश्रम, मानसिक संतुलन, छोटे भाई बहनों का भी होता है, तो उलझन भरा जातकों को ज्यादातर देखा गया है। तो बुध ग्रह तीसरे भाव में कब कारक होंगे? अगर लगन, लगन जो है, लगन में दो लिखा है, यानी लगन में दो, तीन, पांच, छह, नौ, दस, ग्यारह, ये लगन है तो बुध ग्रह यहां पे खप के रिजल्ट देंगे। यानी कैसा, जो जातक बहुत परिश्रम करेगा, बहुत ज्यादा मेहनत भी करेगा, फिजूल की यात्रा भी करेगा, पर बहुत मेहनत करने के बाद जातक को कहीं ना कहीं फिर जातक को भाग्य उदय जरूर कर देंगे। जातक का कुछ खपने के बाद देर से ही सही जातक का भाग्य उदय तो जरूर हो जाएगा, क्योंकि दृष्टि दे रहे हैं वो भाग्य भाव पे। पर कब? बहुत मेहनत, बहुत फजूल की यात्रा, भागा दौड़ी करवा देंगे जातक का। पर वृषभ, मिथुन, सिंह, कन्या, धनु, मकर और कुंभ लगन में अगर बुध यहां पे बैठे हैं तो जातक के छोटे भाई बहनों से प्यार होगा। जातक का मानसिक संतुलन बहुत अच्छा, जातक का मानसिक संतुलन बहुत अच्छा। ऐसे जातकों की हैंड राइटिंग बहुत प्यारी होती है और पराक्रम करा के जातक का भाग्य उदय होने वाला होगा अगर अच्छी लगन में बैठे हैं। इसके विपरीत जितनी भी लगन है उसमें बुध ग्रह अच्छा रिजल्ट नहीं देंगे। जातक को जिंदगी भर यह लगा रहेगा कि वो जितनी मेहनत करता है उसके बाद उसको रिजल्ट अच्छे नहीं, छोटे भाई बहनों से दिक्कत, छोटे भाई बहनों के साथ पीड़ित, फिजूल में यात्रा, फिजूल में दूसरे कामों में पड़ जाना, जातक को पिता के साथ संबंध अच्छे नहीं, जातक धर्म को ना मानने वाला, पैतृक संपत्ति में जातक को दिक्कत, पिता के साथ बिजनेस में भी अच्छा नहीं, इस तरह के ज्यादातर जातक को देखने को मिलेगी दिक्कत। खासतौर से कब? अगर यहाँ पे बारह लिखा है, बुध ग्रह नीच के हैं। अगर तुला लगन है, यहाँ पे सात लिखा है, बुध ग्रह यहाँ पे है, तो, तो फिर बुध ग्रह अपने भाव को देखेंगे। नौवे भाव के अंदर उनकी खुद की राशि होगी। अपने भाग्य को देखने के बाद जातक को मेहनत करने के बाद जातक का भाग्य उदय जरूर होगा तुला लगन के अंदर। अगर दोस्तों यहां पे बुध ग्रह अच्छे नहीं है तो बुध ग्रह को मजबूत करने के लिए आप उनका रतन न पहने, आप उनके लिए बीज मंत्र करें 108 बार, तो फिर कहीं ना कहीं बुध ग्रह आपको सकारात्मक फल देखने को मिलेंगे। नहीं तो जातक को जबरदस्ती फिजूल में ही संघर्ष में जिंदगी करके जातक को दिक्कत दिला देंगे। तो दोस्तों मैंने बताया आपको बुध ग्रह अगर तीसरे भाव में बैठे हैं तो कैसे रिजल्ट देते हैं। मेरा वीडियो अच्छा लगा होगा तो लाइक करना, धन्यवाद। चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा।